अपने आजकल एक टेक्निक चलती है। कई बॉस लोग अपने नीचे काम करने वालों पर इतने निर्भर हो जाते हैं कि नीचे काम करने वाले फिर बॉस को उगली पर नचाते हैं। इससे सिस्टम बिगड़ता है। घरों में भी ये खेल चलता है। मनोग एज्यानिक कहते हैं कि समझदार पतनिया अपने पती को इतना निर्भर करती है कि फिर उसका कुछ इनके बिना काम ही नीचलता। कई बावलों से तो अटेची भी नीचनती खुद की। मैंने कई लोग देखे हैं कि खुद की अटेची वो भी घरवाली जमाईगी। ठाली घरवाली लगाईगी। कोई काम नहीं। इतना निर्भर बना लेगा। वो भी एक राज करने का धंग है। लेकिन इससे नुकसान होता है। कई बच्चे सीख ही नी पाते हैं। माबाप उनको इतना निर्भर बना लेते हैं। आज आप बुरा मत मानिएगा। पर भारत में कई बच्चे ऐसे हैं। जो प्रातक काल जब सुबह उठते हैं तो अपना बिस्तर खुद घड़ी नहीं करते हैं। अभी भी। क्योंकि वो मान के चलते हैं कि या तो माबाप गड़ी करेंगा। या काम करने वाला चप्रासी हमने इतना निर्भर बना दिया बच्चों को। कई घरों में आज भी बच्चे खुद जाके पानी नहीं पीते। या तो माप पिलाईगी या काम करने वाला करमचारी पिलाएगा। आप उनको इतना निर्भर बना रहें कि एक दिन बड़े होने के बाद वो सिर्भ हुकम चलाना जानते हैं और ये नुक्सान हो जाएगा। इससे अहंकार, जिद, हटाती है। तो ये आपको सिखना है, हनुमान जी महाराज इस मामले में हमको सिखा रहे हैं। मैं ये प्रसंग इसी लिए उठा रहा हूँ सजनों देती हूँ। कि आज हनुमान जी से हमको इस सीखना है कि किसी की मदद करें, किसी को योग्द बनाएं। आज पूरी तरह सुग्री उन पे आधारित थे पर हनुमान जी ने दुरुपयोग नहीं किया। आज हो सकता है बच्चे हम पे आधारित में पर हम को भी उनको जिसको कहते है न सेल्फ डिपेंडेंस। उनको स्वेयम को सिखाई है। हम कुछ काम नहीं करने जेते हैं आज कल अपके बच्चों को घर में कुछ भी नहीं करते हैं। मैं एक घर में ठहरा था तो मुझे बड़ा अश्यर हुआ कि वो स्कूल जाने वले बच्चों का बूट उस घर का एक चप्रासी पॉलिश कर रहा था। और वो बच्चा वेट कर रहा था कि वो पॉलिश पूरी हो तब मैं पहन के स्कूल जाओ। मुझे बड़ा अश्यर हुआ यह न करिए अगर आपके घर में। उस बच्चे को सिखाईए कि आपका बूट आपको पॉलिश करना है। आप जब प्रातक काल उठें आपका विस्तर आपको घड़ी करना है। बात छोटी सी है पर जीवन का यह नुशाफन उनके समूचे सोच पे अंतर डालेगा। और आप नहीं तो पच्चताएंगे वो इतने राजा वरती के हो जाएंगे कि एक दिन बड़े होने पे आप संतान और माता पिताक का अंतरी खत्म होता देखेंगे। और यह अंतर घरों में इसी लिए खत्म हो रहा है। इसलिए हनमान हमारे जीवन में हैं इसका मतलब सीखी है कि हनमान ने सुग्रीव से जो रिष्टे रखें कि सुग्रीव थे तो आधारी पर पूरी तरह से हनमान जागरूग थे कि न यह मेरा दुरुप्योग कर ले न मैं इसका दुरुप्योग करूँ। आईए आगे चलते हैं। तो व्यवसाइक जीवन में थोड़ा सेल्ट डिपेंडेंस मतलब बहुत सारे काम खुद करिए। आज भारत में यह दोश है। हमारे यह कर्मचारी मिल जाते ना तो हम लोग राजा हो जाते हैं। आपको आश्यर होगा कि यह भारत में जो पुरुष लोग अपनी डाइनिंग टेबिल पर बैटके खुद का गिलास भी खुद नहीं भरते हैं। इस सारे पुरुष जब विदेश जाते हैं तो हाथ से बरतन मांचते हैं। आपको मालूम ने विदेश में काम करने वाले लोग नहीं मिलते। वहाँ खुद भांडे मांच रहे हैं। अपनाई गरवारी रोटी बना रही है और साभ बांडे मांज रहे क्योंकि वो कितनी बनाईगी ये तो रंगडारी यहीं चल रही है और ये देखते देखते हमने बच्चों में उतार दी और ये नुक्सान होया इसलिए आप इस प्रयोग को हनमान जी के माध्वन से करते रह झाल